आज marleshwar जाने वाले हैं, इसके बाद में जो ब्लॉग्स आएंगे आप लोग देखते रहिए, क्योंकि marleshwar दिखाएंगे। एक कस्बा बोल के गांव है जहाँ पे छत्रपति संभाजी महाराज की स्टैचू है, समाधि है, वहाँ पे भी जाने वाले हैं। और कर्णेश्वर मंदिर भी दिखाएंगे जो कि बहुत फेमस है। बहुत से लोगों को पता नहीं होगा कि वो कितना फेमस है, लेकिन दिखाएंगे। तो ज़रूरी ये है कि आप लोग बने रहिए हम लोगों के साथ में। इस ब्लॉग में आएगा या अगले ब्लॉग में आएगा, एक दो ब्लॉग के बाद में, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग 10-12 मिनट का वीडियो अपलोड करते हैं, ज़्यादा बड़ा करते नहीं है। तो आइए अब चलते हैं जर्नी पर और देखते हैं कि कैसा रहता है सफ़र। आप लोगों का शुक्रिया मेरे साथ बने रहने के लिए। तो मैं तो सबसे आखिर में पहुंचा हूं और अब आपको दिखाते हैं। ये है हमारे समीर भाई जो हमेशा लेट आते हैं, आज जल्दी आए हैं। और ये शादाब है, ये इब्राहिम है, इसको आप पहचानते हैं। ये है नया आदमी अश्विन अग्रवाल, इचलकरंजी से हैं, MBBS की स्टडी कर रहे हैं अभी और बड़ा कीड़ा है इनके अंदर। ये इनकी गाड़ी है benneli300 है ना अश्विन? हाँ 300। ये है हमारे अमरदीप, नए मेंबर हैं ये दोनों, और दोनों ही फ्रेम में है। और ये machanic है टू व्हीलर के, तो आज कोई टेंशन नहीं है। ये गाड़ी लेके आए हैं वो R15, और ये छोड़ने के लिए आए हैं। ये है अर्श और ये जीके है जो कि एक ही बार आया था ट्रिप में, उसके बाद से आज तक आया नहीं है भाई।
रुको जरा,
नहीं रुकते कितना रुकते, अभी 4 महीने हो गए भाई, 4 महीने हो गए, अभी तक ट्रिप के लिए आए नहीं है।
सब्र करो थोड़ा। नहीं नहीं, थोड़ा प्रॉब्लम चल रहा है।
ये आजकल भाई साइकिल चला रहे, हाँ साइकिल से कर रहे हैं।
साइकिल भी पंचर हो गया यार।
और ये शमशेर है हमारे साथ में जो छोड़ने के लिए आए हैं, और 2 लोग आने बाकी हैं। कौन आना है अभी? साहिल और कौन कौन? हाँ ये साहिल और आसिफ आना बाकी है। तो चलते हैं राइड पर। ये गाड़ियाँ है, अब यहाँ पे थोड़ा सा फोटोज़ लेंगे जो कि इंस्टाग्राम पर अपलोड हो जाएंगी। आप लोग देखना चाहते हो तो इंस्टा पे भी फॉलो कीजिए हम लोगों को। और ये साहिल भाई आए हैं अभी हमेशा की तरह सबसे आखिर में।
हाँ, मेरा नाम लेने का नहीं।
<laughs> अरे कुछ रोता नहीं, वजन कम होगा तो चलेगा।
मार्लेश्वरला ट्रॅकिंग करा की।
नहीं वो जो है ना टेंट 1500 रुपये का कुछ है। समय उठा है। चड्डी वाले बाबा चल चड्डी निकाल आया, चड्डी आए मुझे बोलने हैं ना तू। <laughs> ऐसे बेटा तो पीछे पैंट घाल को चल तो।
आले एक काम।
तो अब राइड की शुरुआत कर रहे हैं। ये है अमरदीप R15 पर, ये है अश्विन अग्रवाल जो कि वन लाइफ राइड it, हाँ वन लाइफ है, राइड it करो ऐसा वो बोल रहे हैं। और उनके है benneli300, ये आप तो इनको पहचानते हैं। ये है मारी भाई, फेमस कैरेक्टर है हमारे ब्लॉग का। और ये है समीर भाई, ये नए राइडर है इब्राहिम भाई, ये है शादाब, और ये जो है अर्श, और ये है शमशेर। ये लोग आने वाले नहीं हैं क्योंकि अभी छोटे बच्चे हैं लोग, तो उनको घर से परमिशन नहीं आने की। तो बने रहिए मेरे साथ में, बहुत सारी मज़ा करेंगे। मार्लेश्वर के लिए निकलेंगे, अब पेट्रोल फिल करवा के फिर आगे बढ़ेंगे। kolhapur city क्रॉस करके जाना है, तो बने रहिए, मिलते हैं थोड़ी देर बाद। एक एक राइडर्स निकलते हुए, और थोड़ा सा उम्र ज़्यादा होने की वजह से सबसे पीछे मैं ही निकलूंगा। चलो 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 चलो, सबसे लास्ट मैं और समीर भाई निकलेंगे। तो इस तरह से राइड शुरू हो चुकी है और सुबह सुबह ठंडा मौसम है और निकले हैं रत्नागिरी में मार्लेश्वर, कर्णेश्वर और नायरी के लिए। नायरी मेरे गांव है जहाँ पे बचपन गुजरा है मेरा, और आज आपको दिखाऊंगा मेरा घर भी। दो साथी नहीं है मेरे साथ में, एक है अमरदीप जो कि R15 पे चल रहे हैं, और ये है अश्विन अग्रवाल जो कि benneli300 पर है, और ये है समीर भाई जिनको आप पहचानते हैं। तो चलते हैं थोड़ा आगे। ये है राजगौरव सिग्नल कह सकते हैं इसको, लोकल तो एरिया में यही कहते हैं। यहाँ से रोहिकर कॉलोनी जो बहुत अच्छा एरिया है kolhapur का, ये है। और यहाँ से सीधा जाने के बाद में आता है छत्रपति तारा रानी पुतला, या फिर छत्रपति तारा रानी स्टैचू कह सकते हैं उसको। और लोकल लोग यहाँ के उसको कहते हैं कावड़ा नाका। अब ये कावड़ा नाका नाम क्यों इसका हुआ है ये मुझे नहीं पता है, बस कहते हैं लोग कि ये कावड़ा नाका है।
छत्रपति तारारानी जो kolhapur उस ज़माने में जो kolhapur स्टेट था उसकी फाउंडर कही जाती है। ये देखिए, ये उनका स्टैचू है और ये तकरीबन मेरे नॉलेज के हिसाब से ये स्टैचू जो है ना, ये 2 टन का है। अब यहाँ से और थोड़ा आगे जाते हैं तो आगे जाने के बाद में आती है सेंट्रल एसटी बस स्टैंड। ये शादाब भाई और इब्राहिम भाई शाइन पर। देखिए यहाँ से लेफ्ट में आता है central ST bus stand और राइडर्स जो है बहुत आगे चले गए हैं। मुझे थोड़ा सा ब्लॉक करने के लिए आहिस्ता चलना पड़ता है, सबको कवर करना पड़ता है, तो ये तो चलते ही रहता है, फिकर नॉट. और ये kolhapur का सबसे बड़ा सिग्नल है, इसको कहते हैं दाभोलकर कॉर्नर। यहाँ से राइट में जाएंगे तो IT office, D Mart, left में एसटी स्टैंड और सीधा जाएंगे तो रेलवे स्टेशन। आज बहुत मज़ा करेंगे। मार्लेश्वर मैं भी कभी गया नहीं हूँ और फर्स्ट टाइम जा रहा हूँ। हालांकि मेरे गांव से बिल्कुल करीब है, लेकिन कभी मौका नहीं मिला जाने के लिए। तो चलते हैं, मेरी नज़रों से आप लोग देखो, फील करो उसको और राइड को भी फील करो। तो हम लोग पहुँचे हैं शिवाजी पुल पर। ये एक लेफ्ट में पुराना ब्रिज है, 100 साल के बाद भी आज भी खड़ा है और अब उसको क्लोज कर दिया है रोड्स को। और ये आए हम लोग नए शिवाजी पुल पर। ये सीधा रोड जाता है रत्नागिरी के लिए और ये पंचगंगा रिवर इसके नीचे से बहती है। kolhapur की जान कह सकते हैं या kolhapur डिस्ट्रिक्ट की सबसे बड़ी नदी भी कह सकते हैं, जो 5 नदियों को मिलके पंचगंगा बनती है। अब पेट्रोल फिल कराएंगे और उसके बाद में निकलेंगे सीधा रत्नागिरी के लिए। बीच में ब्रेकफास्ट होगा और फिर चलेंगे amba ghat, जो एक बहुत ही खूबसूरत घाट है। ये बेनली में पेट्रोल फिल कराया जा रहा है अब। तो बेनली की थोड़ी सी मालूमात लेंगे बाद में अश्विन से, तो बताएंगे कितना सीसी का बाइक है और कितना गाड़ी में पेट्रोल टंकी कितने की है उसकी और माइलेज क्या है। और स्पेशल उसके लिए एक व्लॉग डिज़ाइन करेंगे या फिर शूट करेंगे।
788 है क्या? 88.12, ठीक है। ये आप लोग हमेशा देखेंगे कि हम लोग जब राइड करते हैं ना, तो किसी पेट्रोल पंप पे जब पेट्रोल फिल कराते हैं मॉर्निंग में या फिर इवनिंग में, तो एयर ज़रूर चेक कराते हैं। और ये काम जो है ना वो समीर भाई अच्छा करते हैं। समीर भाई सबकी गाड़ियों की फिक्र करते हैं, सबके टायर में हवा है या नहीं है। और ख़ास करके अश्विन की गाड़ी में हवा अच्छी चेक करो समीर भाई, वो थोड़ा हैवी वेट है तो उसकी वजह से हवा अच्छी चेक करो। शादाब भाई कारा तो इधर। <laughs> तो अब लोग हम चलते हैं थोड़ा सा वाघबिल के बाद में चाय पी के निकलते हैं और सीधा ब्रेकफास्ट के लिए रुकेंगे। और खुशी की बात यह है कि इस परिवार में दो लोग नए जुड़े हैं, अश्विन भाई जो एक लाइफ में एक राइड करना चाहते हैं, एक तो राइड हो जाए लाइफ में, हाँ यही मोटो है उनका, उन्होंने लिखा हुआ है गाड़ी पे।
राइड करते रहो,
अच्छा, राइड करते ही रहो, एक ही लाइफ है।
एक ही लाइफ है अपनी,
अच्छा, मैं सोचा था लाइफ में एक तो राइड करे, लेकिन ये चीज़ अच्छी बताई आपने कि लाइफ एक ही है, इसमें राइड करते रहो, अच्छी बात है। और ये अमरदीप है, ये टू व्हीलर के डॉक्टर है, machanic है, अच्छा काम करते हैं। आप लोग कांटेक्ट करें टू व्हीलर रिपेयर करना है तो। और ये तो इसको तो आप जानते ही हो, काट डालूंगा। <laughs> कैसे करते, काट डालूंगा। <laughs> ये आसिफ भाई हमारे पिछले राइड में नहीं थे, काम था कुछ। तो अब चलते हैं, चाय पीते हैं थोड़ा सा और निकलते हैं अपने मंजिल की तरफ, अपने डेस्टिनेशन की ओर। Kolhapur से 18 किलोमीटर पे एक छोटा सा घाट है, एकदम छोटा सा, जिस गांव का नाम है बोरपाडले। और यहाँ पे फोटो सेशन होता हुआ राइडर्स का, जो कि हम लोग इंस्टाग्राम पे अपलोड करते हैं kop riders के अकाउंट से। आप लोग जाके फॉलो कर सकते हैं और देख सकते हैं, अच्छे अच्छे पिक्चर्स होते हैं साथियों के मेरे। और बहुत इंजॉय कर रहे हैं। सुबह सुबह की धूप है और थोड़ा सा ये वक्त निकालना पड़ता है राइडिंग के लिए, और इसमें फ़ोटो शूट्स होते हैं और ये यादें हैं ज़िंदगी भर की कि हम लोगों ने ये भी किया था। तो आप लोग भी निकलिए बाहर, थोड़ा सा घूमिए। देखो इस तरह से फ़ोटो शूट होता है, इस समीर भाई आते हुए सामने से।